सैंटियागो नाम का एक लड़का था जो कि भेड़ बकरी चराया करता था। एक दिन वो अपनी भेड़ बकरियों को चराता हुआ एक टूटे चर्च के पास आकर रुक गया। वहां पर उसने अपनी भेड़ों को रेस्ट करने के लिए बिठा दिया और खुद अपनी किताब का तकिया बनाकर सो गया। सैंटियागो को बुक्स पढ़ने का बेहद शौक था। तभी अचानक उसको एक सपना आता है, जिस सपने में उसे दिखाई देता है कि इजिप्ट के पिरामिड में ढेर सारा खजाना है। अब ये सपना पहले भी उसको एक बार आ चुका था। सुबह उठते ही सैंटियागो सपने का मतलब बताने वाली पास ही एक लेडी के पास गया और उसने उस सपने का मतलब उससे पूछा। वो सैंटियागो को सपने का मतलब बताने लगी, लेकिन उसने कहा कि मैं इस सपने का पूरा मतलब तभी बताऊंगी जब तुम मुझे उस खजाने का दसवां हिस्सा देने का प्रॉमिस करो। उस जिप्सी लेडी ने सैंटियागो को बताया कि तुम्हें इजिप्ट के पिरामिड में ढेर सारा खजाना मिलेगा। सैंटियागो को उसकी बात पर यकीन नहीं हुआ और वो अपनी भेड़ों को लेकर वहां से चला गया और दूर जाकर किसी कैफे के पास एक बेंच पर बैठ गया और अपनी बुक पढ़ने लगा। तभी अचानक से एक बूढ़ा व्यक्ति उसके पास आता है, सैंटियागो से उसकी किताब मांगने के लिए बोलता है। तो सैंटियागो बड़ा निराश हुआ। सैंटियागो उस बूढ़े व्यक्ति को अपनी बुक दिखा देता है। थोड़ी देर बाद वो बूढ़ा व्यक्ति कहता है कि मैं तुम्हें उस खजाने के बारे में बता दूंगा। अब सैंटियागो को पूरा डाउट हो चुका था कि ये बूढ़ा व्यक्ति उस औरत का हस्बैंड होगा जो कि उसे लूटने के लिए साजिश रच रहे हैं, ताकि वो सैंटियागो से पैसा लूट सके, सिर्फ ये बताकर कि खजाना वहां पर है। लेकिन उस बूढ़े व्यक्ति ने कहा कि मैं सालेम देश का राजा हूँ। अब सैंटियागो और भी ज़्यादा निराश हुआ क्योंकि वो ऐसी ऐसी बातें सुनकर पक चुका था। उसने डिसाइड किया कि वो बूढ़े व्यक्ति से बात ना करे। तब वो अपनी बुक्स पढ़ने लगा। तब वो सैंटियागो को बताता है, देखो मैं दूसरे लोगों की हेल्प करता हूँ जो अपने ड्रीम्स को फॉलो करते हैं। तभी उस बूढ़े व्यक्ति ने अपनी चेस्ट पर लगी हुई वो सोने की प्लेट दिखाई। अब सैंटियागो को पूरा यकीन हो चुका था कि यह वाकई में किसी देश का राजा है। अब सैंटियागो उसकी बात सुनने लगा। तो उस बूढ़े व्यक्ति ने सैंटियागो से कहा कि अगर तुम्हें पूरी बात सुननी है तो कल आकर वो अपनी दस भेड़ उसे दे दे। सैंटियागो को बड़ी कंफ्यूजन हुई कि वो उसे अपनी भेड़ क्यों दे, लेकिन सैंटियागो को अपने ड्रीम्स को फॉलो करना था, वो अपनी डेस्टिनी को फॉलो करना चाहता था, इसलिए वो कल दोपहर के समय उस बूढ़े व्यक्ति के पास अपनी छह भेड़ लेकर आ गया। बाकी की भेड़ वो बेच चुका था जिससे कि वो अपनी जर्नी पूरी कर सके। उस बूढ़े व्यक्ति ने उसको दो पत्थर दिए कि ये दो पत्थर वो ओमेन है, जब भी उसे कंफ्यूजन हो रास्ते में तो वो इन पत्थरों की हेल्प से डायरेक्शन पूछ सकता है। अब सैंटियागो उन दो पत्थर को लेकर वहां से चला गया। अफ्रीका के टेंजियर नाम की जगह पर पहुंचा। वहां पर वो एक जगह पर बैठा था कि एक आदमी उसके पास आया। वो आदमी सैंटियागो से पैसे लेकर बिजी मार्केट में कहीं गायब हो गया और सैंटियागो देखता रह गया। वो बड़ा उदास हुआ। फिर अचानक उसे वो दो स्टोन्स याद आए। जब उसने वो स्टोन्स अपनी पॉकेट से निकाले तो उसे उस बूढ़े व्यक्ति की बात याद आ गई। उन दो स्टोन्स को देखकर सैंटियागो को लगा कि जैसे वो ओल्ड मैन एक स्पिरिट की तरह उसके साथ है और उसे खजाने की खोज में आगे बढ़ने के लिए हेल्प कर रहा है। अपना पैसा खोने के बावजूद सैंटियागो ने हार नहीं मानी और अपने शेफर्ड के एक्सपीरियंस से उस नए शहर में सर्वाइव कर लिया। अब उसका सेल्फ बिलीफ और कॉन्फिडेंस और भी स्ट्रांग हो गया था। फिर उसे एक क्रिस्टल सेलर मिला। सैंटियागो ने उस क्रिस्टल सेलर से कहा कि अगर वो उसको खाना खिला दे तो वो बदले में उसका कुछ काम कर सकता है। शॉपकीपर ने उसे लंच कराया और उससे अपनी शॉप में रखी ग्लास की चीजें साफ करने को कहा। जब वो ग्लास वेयर साफ कर रहा था तो उसी टाइम शॉप में दो कस्टमर्स ने आकर कुछ सामान खरीदा। तो उसने सैंटियागो को हमेशा के लिए काम पे रख लिया। लेकिन सैंटियागो को वहां काम नहीं करना था, उसे तो पिरामिड जाने के लिए पैसों की जरूरत थी। उसकी बात सुनकर वो शॉप वाला हंसा उसने बताया कि पिरामिड वहाँ से हज़ारों किलोमीटर दूर है और वहाँ तक जाने के लिए ढेर सारा पैसा चाहिए। अब ये सुनकर सैंटियागो का इरादा बदलने लगा। उसने सोचा, क्यों ना काम करके इतना पैसा कमाया जाए कि वो वापस अपने नेटिव प्लेस जाकर वापस से भेड़ें खरीद ले और एक चरवाहा बन जाए। अब वो लड़का क्रिस्टल के लिए एक नया कैबिनेट बनाना चाहता था ताकि वो जल्द से जल्द ढेर सारा पैसा कमा सके और वापस अपने टाउन जाकर शेफर्ड का काम करना शुरू कर दे। शॉपकीपर ने उसकी बात मान ली क्योंकि उसे सैंटियागो से सिंपैथी थी। अब वो खुद कई सालों से मक्का जाने का ख्वाब देख रहा था, लेकिन कभी भी जा नहीं पाया, तो इसलिए वो चाहता था कि कम से कम सैंटियागो की विश पूरी हो जाए। अब सैंटियागो ने उस शॉपकीपर को एक नया आइडिया दिया कि हम क्रिस्टल के ग्लास में चाय बेचेंगे उस हिल पर। अब हिल पर क्योंकि कस्टमर्स आते जाते रहते हैं, लोगों की भीड़ जमा रहती है, क्योंकि वहाँ लोग घूमने के लिए जाते हैं, तो जाहिर सी बात है कि कस्टमर बनकर वो हमारी चाय खरीद लेंगे। अब इस डिसीजन से वो शॉपकीपर खुश हुआ और उसने सैंटियागो की बात मान ली। अब सैंटियागो को कुछ दिन में बहुत तरक्की मिलने लगी, उसकी चाय फटाफट से बिकने लगी और उसके क्रिस्टल ग्लासेस भी फटाफट से बिकने लगे। इसी समय के दौरान सैंटियागो ने बहुत सारा पैसा इकट्ठा कर लिया। अब वो शॉपकीपर और भी ज़्यादा खुश था। अब उसने सैंटियागो से कहा कि तुम वहाँ जाने का इरादा छोड़ दो, अब सिर्फ तुम्हें यहीं पर काम करना है और तुम यहीं पर काम करो। लेकिन सैंटियागो उसकी ये बात सुनकर बहुत निराश हुआ और उसने अपनी जैकेट उठाई और जाने का निश्चय किया। सैंटियागो एंदोल्यूसिया जाने के लिए तैयार हो गया था। उसे अचानक ख्याल आया कि शेफर्ड का एक्सपीरियंस तो उसके पास मौजूद है, वो जब चाहे अपने देश जाकर शेफर्ड बन सकता है, लेकिन क्या होगा कि अगर वो अपने सपनों को पीछे छोड़ दे। तो इसलिए उसने अपने सपनों के पीछे जाने का इरादा किया। फिर उसने जो उसके पास सारा पैसा इकट्ठा था, अपने पैसे लेकर इजिप्ट में पिरामिड की तरफ बढ़ने लगा। अब सैंटियागो एक वेयर हाउस पहुंचा जहां उसे एक इंग्लिश मैन मिला जो काफी बातों में सैंटियागो की तरह था। वो आदमी उन दोनों स्टोन्स को भी पहचानता था जो सैंटियागो के पास थे, और ये वो ओमेन थे जो कि सैंटियागो के लिए सही साबित हुए। फिर वो दोनों इजिप्ट जाने वाले एक कारवा के साथ चलने लगे जिसका सरदार एक दाढ़ी वाला आदमी था। वो कारवा एक रेगिस्तान से गुजर रहा था। अब कारवा में पहले तो काफी चहल पहल हो रही थी, लेकिन फिर सब चुपचाप चलने लगे। इस जर्नी के दौरान सैंटियागो जिस ऊंट पर बैठा था, उस ऊंट चलाने वाले इंसान से सैंटियागो की दोस्ती हो गई। अब सैंटियागो ने उस इंसान को अपने बारे में बताया, अपनी लाइफ जर्नी के बारे में बताया। उन्हें फील हुआ कि जैसे डेस्टिनी ने हर चीज़ पहले से प्लान कर रखी हो, क्योंकि लाइफ में हर एक चीज़ किसी दूसरी चीज़ से जुड़ी हुई है। जर्नी के दौरान उन्हें कुछ डाकू लोग भी मिल जाते थे जो कि मिस्टीरियस प्रोडक्ट ट्राइब थे। वो उन्हें डेजर्ट के डाकू और आने वाले खतरों के बारे में अलार्म करके फिर से गायब हो जाते थे। एक बार तो उन्हें ये इन्फॉर्मेशन मिली ट्राइबल्स के बीच में वार होने वाला है, जिसे सुनकर सारे लोग डर गए, लेकिन वापस लौटना अब पॉसिबल नहीं था। जब वो वापस जाना मुमकिन ना हो तो सिर्फ आगे बढ़ते रहना चाहिए। अब जैसे जैसे वो लोग आगे बढ़ रहे थे, वो सैंटियागो उस इंग्लिशमैन की बुक्स पढ़ने लगा जो उसे बिल्कुल समझ में नहीं आई।
लेकिन सैंटियागो जितना उस बुक्स को पढ़ता गया उतना ही कंफ्यूज होता गया। अब सैंटियागो को उस बुक्स की लैंग्वेज और उनमें बने हुए सिंबल्स बिल्कुल समझ नहीं आ रहे थे। वो ये सब ईजी में सीखना चाहता था, लेकिन उस इंग्लिश मैन ने कहा कि हायर नॉलेज उसी इंसान को मिलती है जो खूब सारा टाइम देकर बड़ी मेहनत से किताबें पढ़ते हैं। उनका कारवा तेजी से आगे बढ़ता जा रहा था। वो लोग ट्राइबल वॉर से बचने के लिए रात दिन बिना रुके चलते जा रहे थे और फाइनली उनका कारवा ट्राइबल वॉर से बचता बचता किसी तरह ओएसिस तक पहुंच ही गया। अपने हथियार उतारने के बाद कारवा के लोगों को ओएसिस में ठहरने के लिए जगह मिली। नेक्स्ट डे वो इंग्लिश मैन उस लड़के के साथ Alchemist की तलाश में निकल पड़ा। वो एक कुएं के पास पहुंचे। वहां काले कपड़े में कुछ औरतें खड़ी थी। सैंटियागो को किसी ने बताया था कि वहां मैरिड औरतों से बात करना मना है, इसलिए वो लोग वेट करते रहे और देर बाद उन्हें एक अनमैरिड औरत कुएं की तरफ आती दिखाई दी। वो बहुत खूबसूरत थी, जिससे सैंटियागो को प्यार हो गया था। तब पहली बार उसे लव लैंग्वेज समझ में आई जो सारी दुनिया में एक सी बोली जाती है। उसका दिल गवाही दे रहा था कि वो दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हैं। सैंटियागो ने फतीमा नाम की उस लड़की से कहा कि मेरा एक ड्रीम है और मेरी विश है और मैं उस ड्रीम को पूरा करने के लिए इस देश में आया हूँ। तो उस डेजर्ट लड़की ने कहा कि मैं भी चाहती हूँ कि मेरा एक हस्बैंड हो और वो अपने ड्रीम्स की तरफ फॉलो करे, लेकिन प्यार वो चीज़ नहीं है जहाँ पर कोई इंसान अपने ड्रीम्स को पीछे छोड़ दे सिर्फ प्यार के लिए। और सच्चा प्यार वही होता है जो अपने ड्रीम्स को भी फॉलो करे और प्यार को भी ना भूले। अब सैंटियागो ने अपनी जर्नी करना जारी रखा। अब सैंटियागो ने उस लड़की से प्रॉमिस किया कि वो वापस आकर उससे शादी कर लेगा। अब सैंटियागो अपनी जर्नी फिर कंटिन्यू करता है और नेक्स्ट चलते चलते उसे वो पिरामिड मिल ही जाता है जहाँ पर वो खजाना दबा हुआ था। अब जैसे ही वो पिरामिड के पास पहुंचता है वहां पर खोदने लगता है। अचानक से देर रात के अंधेरे में कुछ डाकुओं का समूह उसके पास आता है और वो डाकुओं का समूह सैंटियागो से पूछता है कि वो यहाँ क्या कर रहा है। अब वो डाकू सैंटियागो को पीटने लगते हैं। सैंटियागो उन्हें देखकर बहुत डर गया था और डर के मारे सैंटियागो ने अपनी सारी बात बता दी और वो रीज़न भी बता दिया कि वो वहाँ क्यों खोद रहा था। तो इसी बात पर वो डाकुओं का सरदार हंसने लगा। वो कहने लगा कि इस लड़के को छोड़ दो, ये पागल है, क्योंकि यहाँ पर कोई खजाना नहीं है। ठीक मुझे दो साल पहले भी यही बताया गया था। एंडोलूसिया नामक जहाँ पर एक चर्च है और उस चर्च के पास एक पेड़ है और उस पेड़ के नीचे खजाना दबा हुआ है, लेकिन मैं इतना बेवकूफ़ नहीं हूँ कि मैं अपना काम छोड़कर इतनी दूर जाकर खजाने की खोज में निकलूँ। अब सैंटियागो को वो छोड़कर जाने लगे। सैंटियागो तभी अंदर ही अंदर मुस्कुराया और वापस से जाकर वो फतीमा से मिला। अब फतीमा को लेकर वो वापस उसी चर्च के पास गया जहां पर उसने अपनी जर्नी शुरू की थी और वहां पर उस पेड़ के नीचे खोदने लगा। खोदते खोदते अचानक से उसकी कुदाली किसी मेटल में जाकर टकराई जो वाकई में खजाना था। और सैंटियागो ये जानकर बड़ा खुश हुआ कि खजाना तो वहीं था जहां से उसने अपनी जर्नी शुरू की थी। इस स्टोरी से आपको तीन लेसन मिलते हैं। देखो, सैंटियागो की लाइफ में बहुत सारी मुसीबतें आई। जब वो अपनी जर्नी में गया था तो कई बार उसके पैसे लूट लिए गए, कई बार वो कंगाल हो गया था, लेकिन फिर भी उसने अपने सपनों की तरफ बढ़ना जारी रखा। यहाँ से एक लेसन मिलता है कि भले ही आपकी लाइफ में कितनी भी मुसीबतें आए, आपको सिर्फ अपने ड्रीम्स की तरफ बढ़ते रहना है और बिल्कुल भी रुकना नहीं है। सेकंड लेसन जो मुझे बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट लगता है इस स्टोरी का, वो ये है कि खजाना आपके अंदर है। खजाना वही है जहाँ अभी आप हो।
लेकिन जब आप बाहर निकलते हो उस खजाने को खोजने के लिए, तभी आप वो इंसान बन पाते हो जो कि डिजर्व करता है उस खजाने को पाने के लिए। क्योंकि जब आप बाहर निकलते हो तब आपको वो सारा एक्सपीरियंस होता है, नए नए लोगों से मिलना होता है, जिस जर्नी में आप वो इंसान बन जाते हो जो उस खजाने का असली मालिक होना डिजर्व करता है। सैंटियागो ने अपने हार्ट को सुनना जारी रखा। जब भी आप अपने सपनों की तरफ बढ़ते हैं तो अपने हार्ट की सुने, क्योंकि आपका हार्ट बार बार आपको वही चीज़ें बोल रहा होता है जो आपके लिए सही है। बट कई बार क्या होता है कि हम अपने हार्ट की नहीं सुनते हैं और हम उसको नज़रअंदाज करते हैं, क्योंकि हमारा हार्ट सफ़र नहीं करना चाहता, तो इसलिए वो हमें अच्छी अच्छी बातें बताना बंद कर देता है और हमें डायरेक्शन देना बंद कर देता है। इसलिए अपनी हार्ट की सुननी चाहिए। मुसीबत आने के बावजूद भी लाइफ में आपको आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि इसी जर्नी में आप वो इंसान बन पाते हैं जो खजाने का असली मालिक होना डिजर्व करता है। आपको ये कहानी कैसी लगी है comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिए ताकि और भी वीडियोज़ इसी तरह के आपके पास जल्द से जल्द पहुँचे। Thank you very much.